नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में वृषभ राशि वाले जातकों का नवंबर 2018 का भविष्यफल बताऊँगी। दोस्तों, ग्रहों के उतार चढ़ाव के कारण आपके जीवन में भी बहुत अधिक उतार चढ़ाव इस महीने हो सकता है। आपको पॉजिटिव परिणाम भी इस महीने प्राप्त होंगे तो कुछ नेगेटिव परिणाम भी आपके जीवन में प्राप्त हो सकते हैं, क्योंकि गोचर में ग्रहों की स्थिति के अनुसार ये राशिफल तैयार किया गया है। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ मंगल ग्रह की। मंगल ग्रह आपके 6 नवंबर तक नवम भाव में रहेंगे और 7 नवंबर को वे दसम भाव में चले जाएँगे। दोस्तों 6 नवंबर तक आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। विदेश से यदि आप पैसा कमाना चाहते हैं, विदेश यात्रा करना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए अनुकूल साबित सिद्ध होगा। आप विदेश से व्यापार करेंगे तो आपके लिए वह फायदेमंद साबित सिद्ध हो सकता है। मंगल के राशि परिवर्तन से आपके जो अंगारक दोष पिछले कई दिनों से चल रहा था, जिससे आपको मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ता था, चिड़चिड़ापन आप महसूस करते थे, आपको बहुत अधिक गुस्सा आ जाता था, जिससे आपके दाम्पत्य जीवन में भी कलह हो रहा होगा या फिर आपके परिवार में आपके रिश्ते बिगड़ रहे होंगे या फिर व्यापार में भी आप बहुत अधिक नुकसान झेल रहे होंगे। तो इस समय आपका इस अंगारक दोष से आपको मुक्ति मिल रही है 6 नवंबर के बाद। 6 नवंबर के बाद मंगल अपनी राशि परिवर्तित करके आपके कर्म क्षेत्र में विराजित हो रहे हैं, तो यह व्यापार के लिए आपके लिए बहुत अधिक लाभकारी सिद्ध हो सकता है। जो जातक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए भी यह समय बहुत अधिक अनुकूल साबित सिद्ध हो सकता है। उच्च अधिकारियों के सहयोग से वह पदोन्नति प्राप्त कर सकते हैं और अपने जीवन में मनचाहा रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। इनके साहस और पराक्रम में भी वृद्धि होगी, जिससे आप अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड से जो निर्णय लेंगे वह आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा इस महीने में। मंगल के राशि परिवर्तन से आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी, आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होगी, धन कमाने के नए अवसर आपको प्राप्त होंगे और अलग-अलग माध्यम से आप धन अर्जित कर सकते हैं इस महीने, इसलिए आपको पैसों की तंगी इस महीने नहीं महसूस होगी। यदि आप कोई नया काम करने की सोच रहे हैं, व्यापार को इनहेंस करना चाहते हैं, तो यह समय आपके लिए बहुत अधिक लाभकारी सिद्ध हो सकता है। व्यापार में आप कोई भी नई मशीनरी खरीदना चाहते हैं तो आप खरीद सकते हैं। व्यापार को यदि आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, यह समय आपके लिए बहुत अधिक लाभकारी सिद्ध हो सकता है। और जो जातक नौकरी पेशा है, यदि वह अपनी नौकरी चेंज करने की सोच रहे हैं तो वह चेंज करेंगे तो फ्यूचर के लिए उनको बहुत अधिक लाभ प्राप्त होगा। यदि आप इंजीनियरिंग क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, डॉक्टरी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, खेल कूद से जुड़े हुए हैं या फिर पशुओं से रिलेटेड कोई कार्य करते हैं और यदि आप डिफेंस से जुड़े हुए हैं तो यह समय आपके लिए बहुत अधिक अच्छा साबित सिद्ध हो होगा। दोस्तों, उसमें आपको बहुत अधिक लाभ की प्राप्ति होगी। आपके व्यापार में भी आपको बहुत अधिक मुनाफा प्राप्त हो सकता है इस महीने।
मंगल की सातवीं दृष्टि आपके फोर्थ हाउस में पड़ रही है, जो कि सुख सुविधाओं का घर माना जाता है। यदि आप अपने घर के लिए या फिर व्यापार के लिए कुछ सामान खरीदना चाहते हैं तो वह आपके लिए शुभकारी सिद्ध हो सकता है। आप भूमि, भवन इत्यादि में यदि पूंजी निवेश करना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए अनुकूल है। शेयर व म्यूचुअल फंड से भी आप लाभ कमा सकते हैं, लेकिन पूंजी निवेश करने से पहले आप बहुत ही सोच समझकर अपनी पूंजी निवेश करें, अन्यथा आपको हानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। दोस्तों, व्यापार तथा नौकरी में जल्दी ही ऐसी कोई सूचना आपको मिल सकती है या फिर आपका कार्य बन सकता है जिसका आपको लंबे समय से इंतजार था। दोस्तों, व्यापार तथा जॉब में आगे बढ़ने के बहुत अधिक अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। इस महीने में अचानक धन लाभ मिलने की उम्मीद पूरी हो सकती है। साहस का स्तर आपका बना रहेगा, जिस वजह से अब मैं बात करती हूँ सूर्य ग्रह की। सूर्य ग्रह आपके 16 नवंबर तक छठे भाव में रहेंगे और 17 नवंबर तक सेवेंथ हाउस में चले जाएंगे दोस्तों। और शुक्र भी आपके छठे हाउस में स्थित है। इस समय आपको स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि स्वयं आपके लग्नेश आपके छठे भाव में विराजित है, तो यह समय आपके लिए स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो अच्छा नहीं माना जाएगा। आप अपने खान पान का ध्यान रखें, अन्यथा आपको उदर विकार और नसों से संबंधित परेशानियों का शिकार आप हो सकते हैं। दोस्तों, इस महीने हार्मोन संबंधी परेशानियां भी आपको इस महीने होने के योग बन रहे हैं, इसलिए आप अपने स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखेंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। दोस्तों, शनि भी आपके अष्टम भाव में विराजित है, इसलिए आप अपने दुर्घटनाओं का शिकार होने के योग बन रहे हैं, इसलिए आप वाहन थोड़ा बहुत अधिक संभल कर चलाएंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। आप यात्राएं भी बहुत अधिक संभल कर करें, अपने शुभ मुहूर्त में ही यात्रा करें। लंबी यात्रा पर यदि आप जा रहे हैं तो शुभ मुहूर्त देखकर ही घर से निकले तो यह आपके जीवन के लिए लाभकारी सिद्ध हो सकता है, अन्यथा आप दुर्घटनाओं के शिकार हो सकते हैं। इस महीने में 16 नवंबर तक आपको वेट करना पड़ेगा यदि आप कोई सरकारी कार्य से रिलेटेड परेशानियों को जूझ रहे हैं तो, लेकिन 16 नवंबर के बाद आपके सरकारी कार्यों में तेजी आपको महसूस होगी। जो भी सरकारी कार्य आपके रुके हुए हैं उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। यदि आप छोटे मोटे कोर्ट कचहरी के चक्कर लग रहे हैं, उनका फैसला आपके हक में आने के योग बन रहे हैं। 16 नवंबर के बाद जब सूर्य अपनी राशि परिवर्तित करके अपने सप्तम भाव में चले जाएगा दोस्तों, और गुरु भी आपके सप्तम भाव में विराजित है, तो इस समय उन जातकों के लिए बहुत अधिक अच्छा समय है जो कि अविवाहित है। उनकी शादी के पूरे पूरे योग बन रहे हैं। यदि वे प्रयास करेंगे तो मांगलिक सूत्र में बंधने के भी योग बन रहे हैं। इस महीने गुरु और सूर्य का सप्तम भाव में विराजित होने के कारण आपकी जो डेली वेजेस की इनकम है उसमें आपके बढ़ोतरी हो सकती है। इस महीने अच्छा खाना पीना, घूमना फिरना इस महीने अत्यधिक आपका रहेगा। दाम्पत्य जीवन में भी आपके मधुरता रहेगी। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा इस महीने।
ससुराल पक्ष से कोई खुशखबरी मिल सकती है, भाई बंधुओं का सपोर्ट आपको मिलेगा। यदि आप पार्टनरशिप का व्यवसाय करते हैं तो यह महीना आपके व्यापार के लिए बहुत अधिक शुभ रहने वाला है दोस्तों। व्यापार में आपको लाभ प्राप्त होगा, पार्टनर से आपके अच्छे संबंध बने रहेंगे, पूंजी निवेश से भी आपको लाभ होगा। यदि आप प्रॉपर्टी का काम करते हैं तो उससे भी आपको लाभ प्राप्त होने की पूरी पूरी योग बन रहे हैं। प्रेमी जातकों के लिए भी महीना अनुकूल साबित सिद्ध हो सकता है, क्योंकि गुरु उनके सप्तम भाव में विराजित है। यदि आप अपने रिश्ते को, प्रेम को यदि आप अपने रिश्ते में बदलना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए अनुकूल है। आप अपने घर परिवार से मिलकर यदि आप बात करेंगे तो आपके रिश्ते की रजामंदी इस महीने आपको मिल सकती है दोस्तों। और जो जातक गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़ना चाहते हैं उनके लिए भी समय अनुकूल है दोस्तों, क्योंकि सूर्य भी आपके सप्तम भाव में विराजित है, जो कि अच्छा माना जाता है। केंद्र से संबंध बन रहा है सूर्य का, तो आपके पूरे पूरे योग बन रहे हैं गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़ने के। यदि आप डिफेंस में जाना चाहते हैं या फिर सूर्य से रिलेटेड कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आप दे रहे हैं या किसी भी तरीके का कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हैं तो उसमें सक्सेस होने के योग बन रहे हैं। लेकिन यदि आपने अपनी मेहनत में कमी रख दी तो फिर आपको सक्सेस नहीं प्राप्त होगी दोस्तों। गोचर में तो ग्रहों की स्थिति बहुत अच्छी बनी हुई है, आपके योग बन रहे हैं दोस्तों सक्सेस होने के, इसलिए आप अपनी मेहनत पूरी करिए हंड्रेड परसेंट। यदि आप अपना एफर्ट लगाएंगे तो आपको पूरा पॉजिटिव परिणाम इस महीने प्राप्त होने के पूरे पूरे योग बन रहे हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो गोचर में ग्रहों की स्थिति के अनुसार यह महीना आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है दोस्तों। इस महीने में किए गए प्रयास आपके सफल होंगे। महीने की शुरुआत में ही आपको कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। इस सूचना से आपका आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। इस दौरान आप खुद को ज्यादा ऊर्जावान व आशावादी महसूस करेंगे। सभी कार्य आपके प्लान के मुताबिक पूरे होंगे। परोपकार से जुड़े कार्यों में भी आप लाभ यदि भाग लेंगे तो आपकी छवि अच्छी बनी रहेगी। घर व कार्यस्थल पर आपका खुशनुमा वातावरण रहेगा। ग्रहों की चाल बता रही है कि यह माह परिवार के सभी सदस्य आपसे खुश रहेंगे और आप उनके साथ अच्छे संबंध बने रहेंगे। लोग आपका साथ पसंद करेंगे, आपकी लोकप्रियता भी बढ़ सकती है। इस महीने नए दोस्त आपके बनेंगे और आपका सामाजिक दायरा भी बढ़ने के योग बन रहे हैं। यदि आप राजनीतिक क्षेत्र से जुड़ना चाहते हैं तो राजनीतिक क्षेत्र से भी जुड़ने के अच्छे योग बन रहे हैं। आप कोई ऊंचा पद भी प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। अक्सर मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि मैडम हमारे साथ तो कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा है जैसा कि आप राशिफल में बता रहे हैं दोस्तों। तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर देना चाहती हूँ दोस्तों, जब अपनी जन्म पत्रिका का मिलान गोचर से होता है तभी हमें शुभ परिणामों की प्राप्ति होती है और शुभ परिणाम तभी आपको प्राप्त होंगे जब आपकी जन्म पत्रिका के अंतर्गत ग्रह भी शुभ अवस्था में होंगे और उनकी दशा अंतर्दशा भी चल रही होगी। हमारी जन्म पत्रिका का मतलब है एट प्रेजेंट जब आपके जन्म हुआ था उस समय गोचर में ग्रहों की स्थिति क्या थी और इस समय गोचर की ग्रहों की स्थिति क्या है, दोनों का मिलान होता है जब भी हमें परिणाम हमारे जीवन में प्राप्त होता है, अशुभ और शुभ। यदि आपकी जन्म पत्रिका के अंतर्गत कोई अशुभ ग्रह की दशा अंतर्दशा चल रही है तो गोचर में आपको शुभ परिणामों की प्राप्ति नहीं होगी। यदि शादी के योग भी बन रहे हैं, यदि सप्तम भाव आपका पीड़ित है, नीच का हो गया है, छह आठ बारह में वह बैठ गया है या फिर क्रूर ग्रहों की दृष्टि उसके ऊपर है तो आपकी शादी के योग नहीं बनेंगे दोस्तों। गोचर तो बार बार चेंज होता है, गोचर में तो योग बनते हैं, लेकिन आपको सक्सेस इसीलिए नहीं मिलती है क्योंकि आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत ग्रहों में शुभ फलों देने की क्षमता ही नहीं होती है। इसलिए हमें छोटे-छोटे उपाय करने चाहिए हमारे जीवन में, तभी हमारे जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति हो सकती है दोस्तों। मेरे पास बहुत से कमेंट्स आते हैं और उनको मैं छोटे-छोटे उपाय बताती हूँ दोस्तों। रत्न के माध्यम से और मंत्र के माध्यम से हम किसी भी ग्रहों को अपने फेवर में कर सकते हैं। यदि आप मुझसे कमेंट्स के द्वारा कुछ पूछते हैं, मैं आपको आंसर देती हूँ, तो उन उपायों को आप अवश्य करें दोस्तों। मंत्रों में इतनी शक्ति है कि किसी भी आप नेगेटिव ग्रह को भी अपने पॉजिटिव में कर सकते हैं, अर्थात उससे भी आप पॉजिटिव रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। इसलिए मंत्रों का उच्चारण आप अवश्य करें दोस्तों। यदि आप वृषभ राशि के जातक हैं, आपके जीवन में कोई भी समस्या है, आपको कोई भी शुभ परिणाम आपके जीवन में नहीं प्राप्त होता है, जॉब से रिलेटेड या और भी किसी भी तरीके से रिलेटेड नहीं प्राप्त होता है, तो आप यदि अपनी राशि अनुसार अचूक मंत्रों का उच्चारण करेंगे, अपने लकी कलर्स को फॉलो करेंगे और आपके इष्ट देव होते हैं बुध ग्रह, यदि आप गणेश जी की पूजा आराधना भी करना शुरू कर देंगे दोस्तों, ये तीन काम भी यदि आपने करना प्रारंभ कर दिए तो मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपको पॉजिटिव रिजल्ट जरूर आपके जीवन में मिलेगा दोस्तों। लेकिन उपाय आपको पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करना पड़ेगा, तभी आपको पॉजिटिव रिजल्ट प्राप्त होगा दोस्तों। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करना ना भूलें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर अवश्य करें दोस्तों। और कमेंट्स के द्वारा प्लीज मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरा वीडियो किस तरीके का लगा, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर ला सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye.